रमजान का पाक महीना बस खत्म ही होने वाला था और जल्दी ही ईद का त्योहार आने वाला था हर रोजेदार की तरह सलीम को भी ईद का बेसबरी से इंतजार था सलीम की माली हालत बहुत अच्छी नहीं थी वो एक दर्जी था अपने ही घर के बाहर एक छोटी सी दुकान थी उसकी सिलाई का काम सलीम ने अपने अब्बू से सीखा था उस जमाने में सिलाई का काम बढ़िया चलता था लेकिन अब वक्त बदल चुका था लोग जादा तर रेडिमेट कपड़े खरीदना और पहनना पसंद करने लगे थे यही वज़ा थी कि सलीम का काम लगभग बंधी पढ़ गया था और इसी लिए सब कुछ बहुत मुश्किल हो गया था सुनिये जी रोजे तो किसी तरह निकल गए लेकिन ईद को क्या करेंगे बच्चों का बड़ा मन है नए कपड़े पहनने का तो सिल दीजे ना दोनों के लिए एक एक जोड़ी और वो सिवई हाँ मैं करता हूँ कुछ तुम फिक्र ना करो इतना कहकर सलीम घर से बाहर आ गया वो अपनी बीवी फातिमा से नजरे चुरा रहा था क्योंकि सच यही था कि एक दरजी होने के बावजूत वो अपने बच्चों के लिए ईद पर नए कपड़े नहीं सिल पा रहा था क्योंकि उसके पास कपड़ा खरीदने तक के पैसे नहीं थे फातिमा सलीम के हालात समझती थी लेकिन वो भी क्या करे बच्चों के फर्माईशी चेहरे उसे बोलने पर मजबूर कर ही देते थे अम्मी आपने अब उसे बात की हाँ हाँ बोल दिया है मैंने अब उने कहा कोशिश करेंगे फिर से कोशिश तब तो हो गया आपा रहने दो यहां तो अमीद लगानी ही बिकार है लगता है इस बार भी इन्ही फटे पुराने कपड़ों में मनेगी ईद और मनेगी भी क्या वही हर साल की तरह अमी पानी में सिवई उबाल कर दे देंगी बस हो गई हमारी ईद तो इससे अच्छा तो ईद आती ही नहीं साथ साल का अमान ये सब एक सांस में कह गया उसके मन में एक बार भी ये ख़याल नहीं आया कि उसकी बातें फातिमा को कितनी तकलीव दे रही थी फिर उसी शाम सुनिये जी मैंने फैसला कर लिया है वो पास वाली सोसाइटी में मैं कली जाओंगी और फातिमा मुझ पर भरोसा रखो मैं कुछ कर लूँगा न तुम घर पर वैसे ही बहुत काम करती हो इससे जादा महनत तुम्हारे लिए ठीक नहीं है ठीक तो वो भी नहीं जो हो रहा है बच्चों ने इस बार कितने मन से रोजे रखे हैं एद पर कुछ तो होना ही चाहिए उनके लिए और ऐसा नहीं है कि मुझे आप पर भरोसा नहीं है लेकिन जब तक आपका काम ठीक से नहीं चलता मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ बस सलीम चाहकर भी फातिमा को रोप नहीं पाया और अगले ही दिन फातिमा काम की तलाश में निकल गई जी असलाम अलिकुम मुझे राधा ने भेज़ा है अच्छा अच्छा वालिकुम असलाम आओ आओ अंदर आजो तुमने इससे पहले कहां काम किया है जी कहीं भी नहीं बस अपना घर ही संभालती आई हूँ अब तक तो देखो इद पर हमारे यहां बहुत बड़ी पार्टी है तो तुम सब कर तो लोगी न जी आपा मैं सब कर लोगी आप बिल्कुल फिक्र ना करें एक मिनट मुझे ये फालतू की रिष्टेदारी पसंद नहीं है मुझे मैडम कहोगी तो जादा ठीक रहेगा जी मैडम जी माफ कीजिएगा वो घर काफी बड़ा था घर की मालकिन हिना वहां अपनी बच्ची शाइना के साथ रहती थी हिना के शोहर का इंतकाल हो चुका था और अब वो खुद ही अपनी शोहर का गार्मेंट्स का बिजनेस संभाल रही थी अकेले रहने की वज़े से हिना का बरताव थोड़ा रूखा हो गया था वो ज़्यादा तर गुस्से में ही रहती थी ये क्या है फातिमा तुमने अब तक ब्रेकफास नहीं लगाया मैडम जी मैंने शाइना बेबी का टिफिन तयार कर दिया है और आप आपका तो रोजा होगा ना नहीं मैं रोजे नहीं रखती तुम्हें मुझसे पूछ लेना चाहिए था ओ माफ कीचेगा मैडम जी मैं बस अभी कुछ बना कर ले आती हूँ आपके लिए नहीं नहीं रहने दो अब मेरे पास टाइम नहीं है मैं जा रही हूँ इतना कहकर हिना घर से बाहर निकल गए और फातिमा शाइना के पास चली थे शाइना बेबी जल्दी करिये आपके स्कूल की बस आती ही होगी आंटी मेरा स्कूल जाने का मन नहीं है क्या ऐसा मत कहिए आपकी अम्मी गुस्सा करेंगी आपको अम्मी से कुछ बोलने की जरूरत नहीं है अम्मी तो वैसे भी शाम को घर आती है उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा नहीं बेबी जी ये ये तो गलत होगा न चले मैं आपको स्कूल के लिए तयार कर देती हूँ फातिमा के जोर देने पर शाइना स्कूल जाने के लिए तयार हो गई फातिमा ने उसे अपने हाथों से स्कूल के लिए तयार किया फिर शाम के वक्त मैडम जी वो कुछ बात करनी थी आपसे हाँ बोलो मैटम जी वो परसो इद है तो अरे हाँ मुझे तो याद ही नहीं था बहुत सारी तयारियां करनी होंगी पार्टी में कई लोग आएंगे ऐसा करू यहाँ बैठो मैं बताती हूं क्या-क्या बनाना है हिना ने जानने की कोशिश तक नहीं की कि आखिर फातिमा उससे क्या कहने वाली थी फातिमा चुप चाप हिना की सारी बातें ध्यान से सुनती रही फिर खुश तेर बात हम इतना सब ठीक रहेगा पर याद रहे फातिमा कोई गलती नहीं होनी चाहिए जी नहीं होगी मैडम जी एक गुजारिश है अगर आप पूरी कर दे तो बड़ी महरबानी होगी हाँ बोलो मैडम जी वो मेरे बच्चे ईद पर फातिमा अपनी बात पूरी कर पाती उससे पहले ही हिना के फोन पर किसी का कॉल आ गया और वो बात करते हुए अपने कमरे की तरफ चली गए ये देखकर फातिमा उदास हो गए तभी शायना स्कूल से वापस लोट आई और फातिमा को उदास देखकर उससे बोली क्या हुआ आँटी आप इतने सैड क्यों हो कुछ नहीं बेबी जी आप चलिए न मैं आपके कपड़े बदल देती हूँ नहीं पहले आप बताईए आप सैड क्यों हो सुबह मैंने आपकी बात माननी थी ना तो अब आपको मेरी बात माननी होगी मुझे बताईए न क्या प्रॉब्लम है वो बेबी जी अब रहने दीजे कोई बात नहीं है आउंटी बताईए ना प्लीव शाइना फातिमा से जिद करने लगती है जिसके बाद फातिमा उससे अपनी सारी परिशानिया कह देती है ओ गाद क्या ऐसा भी होता है मेरे पास तो कितने सारे नए कपड़े है और फिर भी अम्मी मुझे ईद के लिए नए कपड़े दिलवाने वाली है आउंटी आप बिल्कुल परिशान मत हो मैं अम्मी को बोल दूँगी वो आपकी बच्चों के लिए भी नए कपड़े खरिद लेंगी फातिमा क्या है ये सब और अपने कमरे में जाओ अभी मैडम ची आप गलत समझ रही है मैं बस मैं जो समझ रही हूँ ठीक समझ रही हूँ तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं है बस ये ईद की पार्टी निप्टाओ और फिर उसके बाद अपना हिसाब करो तो नहीं मैडम ची ऐसा मत कहिए मुझे इस काम की बहुत जरूरत है जरूरत है तो क्या कुछ भी करोगी तुम मेरी शाइना भी बच्ची है उसे बहला कर तुम क्या करना चाहती थी मैं सब समझती हूँ इतना कहकर हिना वहां से चली गई फातिमा दुखी होकर देना लगी इना ने उसे उसकी सफाई में कुछ कहने का मौका तक नहीं दिया अम्मी आप आ गई कहां जा रहे हो तुम दोनों सिर्फ हम दोनों नहीं अम्मी बलकि आप भी तो चल रही हैं ना हमारे साथ इत के लिए कपड़े दिलवाने आप नहीं तो कहा था कल हाँ कहा तो था मैंने पर बच्चो पर क्या अम्मी आप भी अब्बू की तरह जूट बो रही थी क्या नहीं नहीं पर वो क्या है ना अज मैडम जी से बात नहीं हो पाई कल मैं जरूर उनसे बात करूँगी और तब हम पका बाजार चलेंगे ठीके फातिमा ने उस वक्त तो किसी तरह बच्चों को मना लिया लेकिन वो खुद नहीं जानती थी कि अगले दिन वो क्या करेगी हिना के घर पर पार्टी की तयारियां जोर शोर से चल रही थी फातिमा भी इनी तयारियों में लगी थी तब ही अच्छानक शाइना शाइना कहा हो तुम फातिमा तुमने शाइना को देखा क्या नहीं मैडम जी मैंने तो उने नहीं देखा देखो फातिमा, सच सच बताओ कहा है मेरी शाइना मैडम ची, आपका क्या मतलब है? मुझे सच में नहीं पता शाइना बेबी कहा है हिना ने खुद ही ये तरह कर लिया था कि फातिमा ने ही शाइना को गायब किया है वो पुलिस को फोन करने ही वाली थी कि तब ही अचानक शाइना खुद वहाँ पर आ गए उसके हाथों में धेर सारे कप्रे थे जिनने फातिमा को देते हुए उसने कहा आंटी, ये लीजे, ये नए तो नहीं है, लेकिन बहुत पुराने भी नहीं है मैंने स्टोर रूम से लेकर आई हूँ, अब तो आपके बच्चे ईद पर खुश हो जाएंगे ना शाइना, क्या है ये सर, तुमसे ये सब किसने करने के लिए कहा, फातिमा ने ना नहीं मम्मी, आंटी ने मुझसे ये कप्रे लाने को नहीं कहा और उस दिन भी मैंने ही उनसे जिद की थी, तब ही उन्होंने मुझे अपनी प्रॉब्लम बताई थी अमी, आपने ही तो सिखाय था, कि हमें जितना हो सके जरूरत मंदों की मदद करनी चाहिए हमें दूसरों की ईद मुबारक करनी चाहिए, तब ही हमारी भी ईद मुबारक होती है अमी, आंटी के बच्चों के पास पहनने के लिए नए कप्रे नहीं हैं, और मेरे पास इतने सारे हैं तो अगर मैंने ये कप्रे दे दू, तो इसमें गलत क्या है? हिना के पास अप कहने को कुछ नहीं था, उसकी खुद की बेटी ने उसे वो सब याद दिला दिया, जिसे वो अपनी परिशानियों में भूल गई थी उसने फॉरण शैना से वो सारे कप्रे लेकर फातिमा को दिये और उससे कहा फातिमा, मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें गलत समझा, पर एक बात बताओ, तुम्हारा तो एक बेटी और एक बेटा है न, तो सिर्फ इन कपडों से तो काम नहीं चलेगा हम, शैना, तो फिर चलें इद की शॉपिंग के लिए शैना ने मुस्कुरा कर हिना का हाथ थाम लिया, इसके बाद हिना ने ना सर्फ फातिमा के बच्चों को ईड़ पर नए कपड़े पहनाए, बल्कि उसने सलीम को भी काम पर रख लिया सलीम हिना की गार्मेंट कंपणी के लिए कपरे चिनने लगा और इस तरह हिना और फातिमा दोनों की एड मुबारक हुई Best Buddies Hello friends, thanks for watching this video अगर आपको ये विडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कॉमेंट्स करें इस विडियो पर और हाँ, शेयर करना भी न भूलें और भी मज़िदार विडियो देखने के लिए, नेचे दिये गए बेल आइकॉन को दबाएं देखते रहिए, Best Buddies